कृषि प्रधान राज्य बिहार की महिलाएं पुरुषों के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ रही हैं। महिलाएं कृषि के क्षेत्र में अपनी आधुनिक तकनीक और समय की मांग के अनुसार खेती करके अपनी सफलता की कहानियां लिख रही हैं। ऐसी ही एक कहानी है Baigusarai जिला मुख्यालय से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर श्रीपुर पंचायत की रहने वाली आशा देवी की।
पपीता की खेती का आइडिया कहाँ से मिला?
कृषि केंद्र से।
प्रशिक्षण में?
हाँ।
कितने कट्ठा में पपीता की खेती कर
दस कट्ठा में।
दस कट्ठा में पपीता की खेती करते हैं, लागत कितना लग जाता है?
पचास हज़ार।
पचास हजार लागत लग जाता है। सरकारी सहायता मिलती है पपीता की बागवानी?
हाँ मिलते।
कौन सी वेराइटी का पपीता की बागवानी कर रहे हैं?
हाइब्रिड।
इनके पास महज 10 कट्ठे भूमि है, लेकिन ये उस भूमि पर अच्छी आमदनी के लिए आधुनिक तकनीक से पपीता की बागवानी कर रहे हैं। ये बताती हैं।
कितना खेत है?
दस कट्ठा।
इसमें पपीता ही लगाए हुआ।
हाँ पपीता ही लगा है।
कितना लागत लग जाता है खेती करने में सालाना पपीता में?
पचास हज़ार।
आप अकेले भर दिन लगे रहते हैं?
हाँ भर दिन इसी में लगे रहते हैं।
जब पपीता बेचते हैं तो कितना कितने की कमाई हो जाती है?
तीस से चालीस मतलब किलो बिकता है उसका कमाई हो जाता है।
तीस से चालीस पपीता बिकता है। एक कट्टा एक पेड़ में कितना पपीता के जी हो?
चालीस के जी तक होता है।
सालाना कितना का पपीता बेच लेते हैं?
दो लाख अढ़ाई लाख तक।
दीदी सबको ग्रीन फर्टिलाइज़र के बारे में बताया गया और ग्रीन फर्टिलाइज़र बना के दीदी सब जैविक खेती पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे रही है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़सल उपज सके।
और सालाना पचास हजार इस खेत में इन्वेस्ट कर 2 लाख से भी ज़्यादा की आमदनी प्राप्त कर रही हैं। आशा ने बताया जैविक तरीके से ये खाद का प्रयोग करते हैं जिससे अच्छी आमदनी होती है। खास बात यह है कि आशा स्वयं अकेले दिन भर अपने इसी 10 कट्ठे के खेत में लगकर मेहनत करते हैं, जिससे अच्छी आमदनी इन्हें प्राप्त हो रही है। ऐसे में यह कहना गलत नहीं होगा कि जिन क्षेत्रों को कल कावर बहियार के नाम से, क्राइम के गढ़ के नाम से जाना जा रहा था, उन क्षेत्रों में आज महिलाएं अब आगे बढ़कर अपनी सफलताओं की कहानियां लिख रही हैं, अच्छी आमदनी प्राप्त कर अन्य महिलाओं के लिए प्रेरणा स्रोत बन रही हैं। Baigusarai से Local18 के लिए नीरज कुमार।